अभी कुछ टाइम पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने बताया था कि CSC ID को जल्दी अप्रूव कराने के लिए क्या तरीके होते हैं, आपको डिस्ट्रिक्ट मैनेजर से कैसे संपर्क करना होता है, क्या बात करना होता है, क्या-क्या डॉक्यूमेंट लेके जाने होते हैं, वो सारी जानकारी मैंने इस वीडियो में दी थी। इस वीडियो का थंबनेल आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा। इस वीडियो में इतने कमेंट लोगों के आए हैं जिसमें CSC अप्रूवल को लेकर बहुत सारे लोगों ने अपनी समस्याएं बताई है। कुछ लोगों का छः महीने से अटका है, कुछ लोगों का साल भर से अटका हुआ है, कुछ लोगों का दो महीने से अटका है। अब इन लोगों की समस्याओं का फायदा उठाने के लिए बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो आपको CSC ID approval के नाम पर आपसे पैसे मांगेंगे और इस चक्कर में बहुत सारे लोग फंस भी जाते हैं, जिसका एक लाइव एग्जांपल मैं आज आपको दिखाने वाला हूं। तो ऐसे लोगों से बच के रहना है, किन लोगों से बच के रहना है ताकि आपको परेशानी ना हो, इस कारण से मैं इस वीडियो को लेकर आया हूं। यहां पर एक अभिषेक कुमार जी हैं जिनका अभी रिसेंटली कल परसों मेरे पास कल जो है एक कमेंट आया था और उनका कहना था कि एक व्यक्ति ने, मैंने एक नया वीडियो बनाया था जिसमें मैंने बताया था डिस्ट्रिक्ट मैनेजर के बारे में, तो उन, उन्होंने कहा, उसको देखने के बाद उन्होंने ये कहा कि सर, मैं, मैं ऑलरेडी उन्होंने तीन हज़ार रुपये किसी व्यक्ति को दे दिए। मैंने उनसे पूछा किसी व्यक्ति को देने का मतलब क्या हुआ, किसी व्यक्ति को मतलब किसको दे दिया आपने, क्योंकि डिस्ट्रिक्ट मैनेजर जो है वो आपके जिले में बैठता है, आप उसके ऑफिस में जाएं, उससे मिलें और वहां पर जाकर आप उनसे बात करें, हो सकता है बिना पैसे की भी आपका काम हो जाए। तो यहां पर उनका जो रिप्लाई था, उनको ये बोलता कि सर मुझे डर लग रहा है कि मेरे पैसे कहीं चले तो नहीं गए, फ्रॉड। हंड्रेड परसेंट उनके साथ फ्रॉड हो गया है, क्योंकि जब मैंने थोड़ा सा अपने कमेंट भी नीचे जाके देखे, बहुत सारे ऐसे लोगों को मैंने ऑलरेडी ब्लॉक करके रखा है, लेकिन उसके बाद भी पता नहीं कहां कहां से आईडी ले लेके मेरे वीडियो पे कमेंट कर देते हैं। यहां पर ये आपको दिखाई दे रहा है, एक अभिषेक कुमार जी जो है उनने किया था कमेंट, मेरा छह महीने से ज्यादा हो गया लेकिन अप्रूव नहीं हुआ है। फिर किसी व्यक्ति ने CSC टेक हेल्प डेस्क के नाम से है, उन्होंने किया जी ब्रो व्हाट्सअप करो CSC ID के लिए, ठीक। उसके बाद एक रीजनल ऑफिस दिल्ली, पूरी स्पेलिंग गलत है, ना रीजनल की सही है ना दिल्ली की सही है spelling. Regional office Delhi CSC ID approve करवाना है तो कांटेक्ट कीजिए, नंबर डीपी में है, 48 घंटा में आईडी अप्रूव हो जाएगी। ये चीज इनसे कही गई अभिषेक कुमार जी से। अभी रिसेंटली मैं दिखा रहा हूं आपको इनका कमेंट जो है अभिषेक कुमार का, और अभी जो मेरी इनसे बात हो रही थी उनका कहना यह था, ये देखिए यहां पर है, एक बार एक आदमी ले जा चुका है तीन हजार, ऐसा उन्होंने कहा। तो मैंने कहा भैया एक आदमी मतलब कौन आदमी, डिस्ट्रिक्ट मैनेजर ही है कि नहीं, ऐसा किसी को नहीं देना चाहिए, बड़े भाई पैसे उनके ऑफिस में जाके संपर्क करें। अब इनने कहा सर मैं आपसे ये पूछना चाह रहा हूं कि ये ब्लू कलर की डीपी में अपना नंबर लिखा हुआ है, वो फ्रॉड है या सही है, ठीक है, रीजनल ऑफिस दिल्ली लिखा हुआ है। तो ये जो अभिषेक कुमार जी है वो उस व्यक्ति के चक्कर में फंस गए जिनका जो अभी मैंने कमेंट आपको पढ़ के दिखाया था। तो भैया मैं आप सभी से बार बार निवेदन करता हूँ, बार बार बोलता हूँ, ऐसे लोगों के चक्कर में मत फंसना। हाथ जोड़ के निवेदन है, CSC ID ऐसे कोई भी अप्रूव नहीं करवा सकता है। इतनी बेवकूफ़ी अब दोबारा कोई नहीं करेगा। जितने लोग इस वीडियो को देख रहे हैं और अपने आसपास या कोई जितने भी लोग उन सबको समझा देना, ऐसे अप्रूव नहीं होती है, ये तरीका नहीं होता है काम करने का। लोग आपको लूट के चले जाते हैं और आप लूटने को तैयार पड़ते हो। तीन हजार रुपये ट्रेनिंग के नाम पे दो सौ रुपये अगर आपको देने होते तो आपको दो सौ रुपये लगते हैं, सर बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा दो सौ रुपये आप ट्रेनिंग के लिए ले रहे हैं, जिसमें हम आपको एक साल की ट्रेनिंग देते हैं। लेकिन यहाँ तीन हज़ार रुपये फ्रॉड के लोगों को देने के लिए, आईडी अप्रूव करवाने के लिए आप तीन हज़ार रुपये आराम से इसने दे दिए। तो यहाँ पर ऐसे लोगों के ऊपर मुझे एक तो बहुत गुस्सा भी आता है कि क्यों ये, मतलब ये जो, जो आ, ये तरीका है ना, ये अनपढ़ों वाली कहानी है। अगर आप ऐसी हरकतें कर रहे हैं आज के समय में, ऐसा काम आप कर रहे हो, इसका मतलब आपको नॉलेज नहीं, आपको ज्ञान नहीं है चीज़ों का। तो भैया पहले अपना नॉलेज बढ़ा लो, ऐसी चीज़ों से बचो और ऐसा दोबारा कोई ना करे। इस कारण से मैंने ये वीडियो बनाया है। आईडी अप्रूव कराने का सिर्फ एक तरीका होता है, जो आपके डिस्ट्रिक्ट मैनेजर होते हैं उस व्यक्ति के पास जाओ, उसके ऑफिस में जाओ, उससे मिलो, उससे बात करो, सारे डॉक्यूमेंट उसको दो। वहां पर जाकर वो आपको कोई आईडी अप्रूव कराने के लिए डायरेक्ट अगर पैसे तो वैसे नहीं मांगेगा, अगर पैसे मांगता है तो आप उससे एक बार जानकारी कर लो और जितने CSC वाले हैं कि भैया क्या प्रोसेस है, क्या ये आईडी बिना पैसों के नहीं दे रहा है। वैसे तो गलत है, पैसे लेना गलत है, लेकिन आज डीएम जो है वो भी करप्ट हो चुके हैं। मैक्सिमम 90% जो डिस्ट्रिक्ट मैनेजर है वो पैसे लेकर ही आईडी अप्रूव कर रहे हैं और ये कोई छुपाने की बात नहीं है, ये बिल्कुल फैक्ट बात है। चाहे CSC हो चाहे कोई भी फील्ड हो, आज के समय में भ्रष्टाचार इतना बढ़ गया जिस कारण से बिना पैसे दिए काम ही नहीं हो रहा है। अगर ये सारी चीज़ें सही तरीके से काम करने लगे तो जो वीएलई हैं, बेचारे नए वीएलई हैं, उनको कुछ सपोर्ट मिले और वो अच्छा काम करें। लेकिन यहाँ पर ये जो धांधली चलती है ना, इस कारण से लोग परेशान रहते हैं। तो आप केवल इतना करें कि भैया डिस्ट्रिक्ट मैनेजर से ही संपर्क करें, केवल वही आदमी है जो आईडी अप्रूव करेगा। इसके अलावा कोई भी डीपी में नंबर देकर आपसे बोलता है कि भैया हमको पैसे दो, हम आईडी अप्रूव करेंगे, तो ये पॉसिबल नहीं है।